हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका Shail ki rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी। वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा और पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। आज हम बना रहे हैं फ्रेंड्स दो रेसिपी, बहुत ही शानदार रेसिपी है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो आज हम मलाई से बनाने वाले हैं, तो मलाई से हम दो रेसिपी बनाएंगे। तो चलिए फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो आप ये देख रहे होंगे ये मलाई है, ये दस बारह दिन की इकट्ठी की हुई मलाई है। तो ज़्यादा दिन की मलाई हमें नहीं लेना है, दस से पंद्रह दिन की मलाई लेनी है। तो दस पंद्रह दिन में आपकी मलाई इकट्ठी हो जाएगी। ये डेढ़ लीटर दूध का, मतलब पर डे डेढ़ लीटर दूध से मलाई मैंने इकट्ठी की थी। तो ये दस दिन की मलाई है। तो मलाई थोड़ा फ्रेश ही होना चाहिए, एकदम ज़्यादा दिन का हो जाएगा तो थोड़ा सा उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि मलाई को हमें इस तरह से इकट्ठा कर लेना है। रोज़ की मलाई आप निकालते जाएं, दूध को गर्म कर लें। जब दूध थोड़ा नॉर्मल हो जाए तो उसे फ्रिज में रख दें, फिर मलाई जम जाएगी, उसे आप अलग बर्तन में निकाल के रखते जाएं। तो इस तरह से आप दस बारह दिन में मलाई इकट्ठा कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे, थोड़े सा मोटे तले वाला, पतला तले वाला नहीं ताकि चिपके नहीं, तो मोटे तले वाला हम कढ़ाई लेंगे। इसमें हम डाल देंगे पहले पूरे मलाई को अच्छे से निकाल के हमें डाल देना है। तो थोड़ा सा ये हार्ड है क्योंकि फ्रिज में था, तो इसे हमें आराम से ऐसे निकाल के पूरा डाल देना है कढ़ाई में। तो चलिए पहले मलाई को हम निकाल के डाल देते हैं। तो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया फ्रेंड्स कि हम दो रेसिपी बनाने वाले हैं, तो जी हाँ, हम दो रेसिपी बनाएंगे। पहले हम मलाई से घी निकालेंगे। तो ये तो आप अक्सर घर में करते होंगे, सभी लोग इसी तरह से निकालते हैं मलाई से घी। ये तो बहुत ईजी है, इसे कोई नई रेसिपी नहीं है। आप सोच रहे होंगे कि इसमें कौन सी नई बात है, तो जी हाँ, इसमें कोई नई बात नहीं है। पहले हम मलाई से घी निकालेंगे, इसके बाद जो हमारी दूसरी रेसिपी है उसे हम बनाएंगे। तो अभी मैं आपको नाम नहीं बताऊंगी, चलिए हम जब आगे बनाएंगे तो आप खुद देख लीजिएगा कि बाकी जो ये दूसरी जो रेसिपी बनेगी वो क्या बनती है। तो सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे और गैस ऑन करके हम मलाई को जो कढ़ाई में हम डाले हैं उसे चढ़ा देंगे। गैस को हम मीडियम रखेंगे अभी। जैसे जैसे ये गर्म होगा मलाई अपने आप पिघलने लगेगा। इसमें आपको कोई भी जैसे प्रेस करने की या कोई भी चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है, ये आराम से धीरे धीरे पिघलना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको इसे घोलने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए बस ऐसे बीच बीच में हमें चलाते रहना है। इसे चढ़ा के आप दूसरा काम भी कर सकते हैं किचन में, ऐसा नहीं है कि आप बस इसी के पीछे लगे रहें, ऐसा भी नहीं है। इसे आप गैस को कम कर दें और आप दूसरा काम भी कर लें इसके साथ साथ, क्योंकि इसमें थोड़ा टाइम लगता है। गैस को हम तेज़ कर देंगे तो क्या होगा कि छींटे आने लगते हैं घी के बाहर। तो ये देखिए घी अलग दिख रहा होगा आपको और मलाई की जो खुरचन है वो आपको अलग दिख रही होगी। तो अक्सर जब हम मलाई से घी निकालते हैं फ्रेंड्स, तो हम क्या करते हैं, जो ये खुरचन है इसे एकदम ब्राउन होने देते हैं, तब तक हम घी को मतलब पकाते हैं। तो इस प्रोसेस में हम एकदम ब्राउन नहीं करेंगे, जो खुरचन आपको दिख रही है इसे हम थोड़ा सा ब्राउन से हल्का कलर आएगा, बस उतना ही हमें रखना है इसे, ज़्यादा हम एकदम ब्राउन नहीं करेंगे। तो थोड़ी देर इसे हमें और पकाना है। तो अब हमें चलाते रहना है लगातार ताकि ये चिपके नहीं, क्योंकि अगर ये नीचे चिपक जाएगा तो फिर ये जल जाएगा, इसलिए हमें इसे चलाते रहना है। स्टार्टिंग में तो आप बीच-बीच में चलाएं, लेकिन बाद में इसे आपको थोड़ा सा ध्यान से चलाना होगा, या फिर गैस को आप धीमा कर दें। तो गैस को मैंने मीडियम रखा है ताकि जल्दी से बन जाए, नहीं तो फिर वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो ऐसे लगातार चलाते रहना है। तो थोड़ा सा इसका कलर गुलाबी आ जाए, जो खुरचन दिख रही है आपको, उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे और फिर हम घी को ठंडा होने देंगे। तो पहला रेसिपी हमारा ये बनकर तैयार हुआ है। इसके बाद हम दूसरी रेसिपी स्टार्ट करेंगे। तो ऐसे मैं लगातार चला रही हूँ, अगर हम नहीं चलाएंगे तो पूरा जो है कढ़ाई के तले में चिपक जाएगा, तो इसीलिए चलाना इसे हमें ज़रूरी है। और जल जाएगा तो फिर जब हम दूसरी रेसिपी बनाएंगे तो उसमें कड़वाहट आ जाएगी, इसीलिए इसे चलाना ज़रूरी है। तो ये देखिए घी हमारा, मतलब जितना मैं आपको मलाई दिखाई थी उतने मलाई में इतना घी निकला है। इसे मैंने गैस से नीचे उतार लिया है। थोड़ा सा हम इसे नॉर्मल होने देंगे। इसके बाद इसे हम चाय छन्नी से ऐसे छान लेंगे। तो इतना तो सबको पता होगा फ्रेंड्स, इतना तक तो सभी करते हैं। तो ऐसे चाय छन्नी से हमें ऐसे चम्मच से डाल डाल के और फिर प्रेस करके ऐसे हम घी को पहले अलग छान लेंगे। और जो ये खुरचन बच रही है इस खुरचन को हम अलग प्लेट में रखते जाएंगे। ये देखिए ऐसे मैं डाल रही हूँ। इसके बाद डब्बे में डालते समय दोबारा छान लेना है घी को। मान लो थोड़ा मोड़ा अगर कचरा चले गया इसमें, खुरचन चली गई, तो डब्बे में डालते समय एक बार और छान लेना है घी को, ताकि घी जो है हमारा एकदम फ्रेश हो जाए। तो ये देखिए मैंने पूरा छान लिया और इतना घी निकला है। इसे डब्बे में डालते समय मैं दोबारा से फिर से छान लूँगी, क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत कचरा गिर गया है, खुरचन जो है वो गिर गया है। तो इसे दोबारा फिर से छान लेंगे। तो इतना घी निकला है फ्रेंड्स। ये देखिए इसे अब मैं साइड में रख दूंगी क्योंकि अभी ये गर्म है और ये जो है मलाई की जो खुरचन निकली है वो है। अब हम दूसरी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो फिर से हम गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ाएंगे। तो उसी कढ़ाई में बनाएंगे, हमको अलग से बर्तन गंदा करने की ज़रूरत नहीं है। एक कढ़ाई में ही आपकी दो रेसिपी बनकर आराम से तैयार हो जाएगी। तो गैस ऑन करके मैंने फिर से चढ़ा दिया। गैस को मैंने अभी धीमा रखा है। अब इसमें हम डालेंगे फ्रेंड्स सूजी। ये देखिए एक कटोरी सूजी मैंने डाला और सूजी को डालने के बाद इसे हमें लगातार चलाते हुए सूजी को पहले हमें भून लेना है। तो दूसरी रेसिपी जो हम बना रहे हैं वो मलाई की केक बना रहे हैं, मलाई की खुरचन की केक बना रहे हैं, या फिर आप इसे खुरचन की मिठाई कह सकते हैं।
आप जो भी मतलब चाहें वो कह सकते हैं, केक भी कह सकते हैं, मिठाई भी कह सकते हैं। ये बहुत अच्छी लगती है खाने में। और ये आप देख रहे होंगे कि अक्सर क्या होता है कि जब हम घी निकालते हैं तो खुरचन को हम फेंक देते हैं, लेकिन फेंकिएगा नहीं, आप इस तरह से रेसिपी बनाइएगा, बहुत ही शानदार रेसिपी बनती है। मैं आपको क्या बताऊं, आप किसी को खिलाएंगे तो किसी को पता भी नहीं चलेगा। तो सूजी को थोड़ा सा जब हम भून लेंगे, मतलब हल्का कलर सूजी का चेंज हो जाएगा, तब ये खुरचन जो है इसे हम डाल देंगे और इसे डाल के लगातार हम चलाते हुए दोनों को भूनेंगे। तो इस तरह से हमें दोनों को भूनना है। तो ये देखिए मैं लगातार चला के इसे भून रही हूँ। तो ऐसे हमें डाल के इसे भूनते जाना है। बहुत ही ज़बरदस्त मिठाई बनती है फ्रेंड्स, इतनी शानदार बनती है कि आप इसे किसी त्यौहार में भी बना सकते हैं, कोई आए तो बना के खिला सकते हैं। आप चाहें तो इसकी लड्डू भी बना सकते हैं, अगर आप केक ना बनाना चाहें तो आप फिर लड्डू भी बना सकते हैं। अब यहाँ हम डाल देंगे छोटी गिलास से एक गिलास दूध। तो दूध आराम से डालिएगा। आप देख रहे होंगे दूध मैंने डाला तो भाप कैसे एकदम बाहर आया, तो थोड़ा सा संभल के डालना है। तो दूध डाल देंगे। दूध इसलिए हमें डालनी है क्योंकि जो सूजी हमने डाली है तो दूध हम नहीं डालेंगे तो फिर सूजी जो है वो पकेगी कैसे, इसीलिए दूध हमें डालना ज़रूरी है। तो दूध ज़्यादा नहीं डालना है हमें, एक छोटी गिलास से मैंने डाला है, ज़्यादा भर के हमें नहीं डालना है। और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। मीठा के लिए हमें डालनी है चीनी। तो एक छोटी कटोरी मैंने चीनी डाला। तो चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर लीजिएगा, जैसे ज़्यादा मीठा पसंद हो तो ज़्यादा कर लीजिएगा, नहीं तो फिर आप कम डालिएगा। तो चीनी डाल के इसे हमें लगातार चलाते हुए पका लेना है। तो जैसा कि मैंने बताया मलाई से दो रेसिपी, देखिए फ्रेंड्स मलाई से मतलब दो रेसिपी कितनी अच्छी बनी है, बहुत ही शानदार रेसिपी बनती है। घी आपका निकलेगा अलग और ये जो मिठाई बनकर आपकी तैयार होगी अलग। तो इससे कहते हैं फ्रेंड्स आम के आम और गुठलियों के दाम। आपकी दो रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। इसे लगातार हम चलाते रहेंगे इस तरह से ताकि चिपके नहीं कढ़ाई में और सूजी हमारा अच्छे से पक जाए। तो ऐसे मैं लगातार इसे चला रही हूँ। अब हम यहाँ गैस को बंद कर देंगे। ये देखिए कलर आप देख रहे होंगे, कलर एकदम हल्का गुलाबी कलर आ गया है। तो इतना ही हमें रखना है। अब हम क्या करेंगे, एक केक टिन लेंगे। अगर आपके पास केक टिन नहीं है, इसी तरह का कोई बड़ा बर्तन है तो आप उसे ले लें। एक नॉर्मल कागज़ लगा दें नीचे, कोई भी कागज़, नोटबुक की कागज़ आप ले लें, उसे गोलाकार में काट लें और उसे ऐसे नीचे लगा दें ताकि चिपके नहीं। कागज़ को मैंने लगा दिया। अब जो ये हमारा खुरचन और सूजी पक के तैयार हुआ है, इसे हम डाल देंगे इस केक टिन में। तो चलिए पहले डाल देते हैं इसे।
अगर आपके पास बटर पेपर हो तो आप बटर पेपर नीचे लगा दीजिएगा और नहीं तो फिर आप ऐसे नॉर्मल कागज़ लगा दीजिएगा। तो पूरा इसे हम पहले डाल देंगे और डाल के इसे हम अच्छे से फैला देंगे और उसके ऊपर हम थोड़े से बादाम ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। अगर आपके पास हो तो डालिएगा, नहीं है तो आप नहीं डालिएगा। ऐसे भी ये बहुत अच्छा लगता है। तो मेरे पास थोड़े से बादाम है तो उसे मैं कट करके ऊपर से डाल दूँगी। आपके पास अगर पिस्ता हो तो पिस्ता डाल दीजिए, बादाम हो तो बादाम डाल दीजिए, कुछ भी डाल दीजिए। तो ऐसे पूरा पहले हमें डाल लेना है, आराम से डाल लेना है। ये इसमें आपको कोई जल्दबाजी नहीं है कि ठंडा होने लगेगा तो जमने लगेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप आराम से इसे पहले डालिए और इसे सेट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, मतलब बाहर रखेंगे आप तो कम से कम आधा घंटा लग जाएगा इसको सेट होने में। और अगर आपको जल्दी चाहिए तो आप फ्रिज में रख दीजिए, पंद्रह मिनट में ये फटाफट सेट हो जाता है। तो मैं इसे फ्रिज में ही रख देती हूँ ताकि ये जल्दी से सेट हो जाए और आपको मैं जल्दी से निकाल के दिखाऊँ कि किस तरह की ये मलाई की केक जो है बनकर तैयार हुई है। तो पूरा मैंने डाल दिया, ये देखिए, और चम्मच से ही हम इसे ऊपर से अच्छे से फैला देंगे। तो जो इस बड़े चम्मच में लगा है इसे भी निकाल देंगे ताकि वेस्ट ना हो। और ऐसे इसे हम चम्मच से अच्छे से फैला देंगे। तो आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स कि अगर आप घर में दूध ले रहे हैं तो दूध से तो आप जो दूध उपयोग कर रहे हैं वो तो कर ही रहे हैं, उसकी मलाई अगर आप निकालते हैं तो मलाई से आपको घर की शुद्ध घी मिल जाएगी, आपको बाहर से घी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप साइड में देख रहे होंगे कितना सारा घी निकला है, तो आपको आराम से रोटी पराठे बनाने के लिए घी हो जाएंगे। फिर घी के खुरचन से आप इस तरह की मिठाई बना सकते हैं। तो एक दूध से बताइए आप तीन तीन चीज़ आराम से बना सकते हैं। तो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि इस तरह से ये खुरचन की केक बन जाएगी। तो ऊपर से थोड़ा सा मैं बादाम कट करके डाल दे रही हूँ और उसे चम्मच से ऐसे थोड़ा सा ऐसे प्रेस कर देंगे ताकि ये जो है बादाम जो है अंदर अच्छे, अच्छे से सेट हो जाए। तो ऐसे अब इसे हम फैला देंगे और इसे हम अब फ्रिज में रख देते हैं। इसके बाद ठंडा होने के बाद, सेट होने के बाद मैं आपको निकाल के दिखाऊंगी कि किस तरह की हमारी ये खुरचन वाली केक या फिर मिठाई कहें, ये बनकर कैसे तैयार हुई है। तो चलिए इसे हम रख देते हैं। इसके बाद फिर मैं आपको मिलती हूँ। फिर हम इसे कट करके प्लेट में निकालेंगे। तो इधर मैं क्या करती हूँ, उधर मैंने फ्रिज में उसे रख दिया। अब घी को मैं दोबारा डब्बे में ऐसे छान के डाल रही हूँ। घी जो है एकदम ठंडा हो गया है, तो ठंडा होने के बाद में ही डालें। प्लास्टिक डब्बा है, अगर स्टील डब्बा है तब तो आप उसमें गर्म भी डाल सकते हैं। प्लास्टिक डब्बा है तो पूरा ठंडा हो जाए अच्छे से तब आप डालिएगा, ऐसे गरम गरम मत डालिएगा, नहीं तो डब्बा जो है पिघल जाएगा। तो पूरा घी मैंने डाल दिया। थोड़ा मोड़ा इसमें जो खुरचन गिर गया था वो भी चाहे छन्नी में आ गया और घी जो है हमारा एकदम फ्रेश डब्बे में चला गया। तो ये देखिए इतना घी निकला है।
तो अक्सर फ्रेंड्स जब भी घर में पराठे बनाने होते हैं, हलवा बनाना होता है, तो हम इसी घी का उपयोग कर लेते हैं। अलग से घी लेने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती। इधर हमारा केक भी ठंडा हो गया, सेट हो गया है। अब चलिए इसे निकाल लेते हैं। तो साइड से ऐसे हम चाकू से ऐसे किनारे किनारे से हमें ऐसे करना है ताकि आराम से ये निकल जाए। बहुत आराम से निकल जाता है, इसमें आपको कोई मशक्क़त करने की ज़रूरत नहीं है। ना आपको ये लगेगा कि ये बिगड़ जाएगा, बिगड़ेगा भी नहीं। आप इसे एकदम आराम से बना सकते हैं। अब एक प्लेट लेंगे, उसमें इसे ऊपर से ऐसे रख देंगे और हल्के हाथों से इसे थपथपा देंगे। आप देखेंगे कि ये आराम से निकल जाएगा। ये देखिए एकदम आराम से निकल गया, आप देख रहे होंगे। अब जो ये कागज़ हमने लगाया था, ये कागज़ को हमें ऐसे निकाल देना है, तो कागज़ भी बड़े आराम से निकल जाता है। तो पूरा कागज़ पहले हम निकाल लेते हैं, इसके बाद हम इस केक को सीधा करके रख लेंगे। तो आप चाहें तो इसे केक रूप में आप इसे थोड़ा सा और भी सजा सकते हैं, किसी के बर्थडे में भी बना सकते हैं। तो ये देखिए, और अगर आप चाहें तो इसे चौकोन चौकोन काट के आप मिठाई के रूप में भी कर सकते हैं। तो मैं इसे केक रूप में बनाई हूँ, तो मैंने गोल डब्बा में किया था फ्रेंड्स। अगर आपको मिठाई जैसे बर्फ़ी जैसे बनानी है तो आप किसी चौकोन डब्बा में सेट कीजिएगा तो वो बर्फ़ी जैसे फिर निकल जाएगी, या फिर केक बनाना हो तो इस तरह से कर लीजिएगा। तो चलिए पहले इसे कट कर लेते हैं, कट करके मैं दिखाती हूँ। तो ये देखिए, अब चाकू को देखिए कितने आराम से चाकू अंदर जा रहा है। थोड़ा सा भी मैंने प्रेस नहीं किया है, एकदम हल्के हाथों से मैं काट रही हूँ। तो ये देखिए, तो मैं इस तरह से तिकोना तिकोना काट रही हूँ, आपको जैसे पसंद होगा वैसे आप कट कर लीजिएगा। तो चलिए एक पीस निकाल के मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह का ये बनकर तैयार हुआ है। खाने में तो आप समझ भी नहीं पाएंगे, कोई पकड़ नहीं पाएगा कि ये मलाई की खुरचन की ये मिठाई बनी है या केक बनी है, किसी को समझ में नहीं आएगा। जब आप बताएंगे तभी सामने वाला समझ पाएगा। तो चलिए मैं निकाल के दिखाती हूँ एक पीस आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख रहे होंगे कितना शानदार दिख रहा है। आपको कहीं से नहीं लग रहा होगा कि हमने खुरचन से बनाया है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा। पास से आपको दिखाती हूँ, आपको लग रहा है ना एकदम मार्केट वाला जो केक आता है, बिल्कुल वही केक लग रहा होगा आपको। जो खोए वाली केक आती है, दूध की केक हम बोलते हैं, उसी तरह से बिल्कुल ये दिख रही है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।